हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का और आज मैं आपके साथ my cute innocent empress का नेक्स्ट पार्ट शेयर करने जा रही हूँ। तो फ्रेंड, पिछले पार्ट में हमने देखा था विंग जो सभी सम्मानित एल्डर और कुछ इम्पोर्टेंट पर्सन के साथ ईलिंग में पहुँच गया था और अब वेट था तो केवल गुसु मास्टर के आने का, क्योंकि विंग ने गुसु मास्टर लैंचिरेन को ही वह ज़रूरी दस्तावेज़ बनाने के लिए कहा था। तो चलिए फ्रेंड, स्टोरी में इससे आगे बढ़ते हैं, लेकिन फ्रेंड स्टोरी में आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलें। विंग जो लान मास्टर के आने का वेट कर रहा था, मगर ना जाने क्यों विंग बार बार अपनी आर्म्स को दबा रहा था और विंग सोच रहा था, जब मैं हीलिंग की सीमा पर आया था तब अचानक मुझे अपनी आर्म्स में कुछ चुभता हुआ फील हुआ था, लेकिन अब वह इतना ज़्यादा पेन करने लगा है, मुझे समझ नहीं आ रहा है कि आखिर मुझे ऐसा क्या चुभ गया है जो मुझे इतना पेन कर रहा है और अब तो मुझे कुछ अजीब सा भी फील होने लगा है। बांजी जो विंग के बहुत करीब था, बांजी जो देख सकता था कि एम्परर किसी बात को लेकर परेशान है। बांजी ने कहा, क्या हुआ आपको? क्या कुछ हुआ है जो आप इतना परेशान हो रहे हैं? अगर आप मेरे अंकल को लेकर परेशान हैं तो आप बिल्कुल भी परेशान मत होना, क्योंकि अगर मेरे अंकल ने कहा है यहाँ पर आने के लिए तो वह यहाँ पर ज़रूर आएँगे। विंग ने बांजी की तरफ़ देखा और कहा, नहीं मिनी लायन, मैं तुम्हारे अंकल को लेकर परेशान नहीं हूँ। बांजी ने कहा, तो फिर आप किस लिए इतना परेशान लग रहे हो? विंग अपनी तबीयत के बारे में बताकर बांजी को परेशान नहीं करना चाहता था, इसलिए विंग ने कहा, नहीं मिनी लायन, मैं बस कुछ सोच रहा था, इसीलिए तुम्हें मैं थोड़ा परेशान लग रहा था, लेकिन मैं बिल्कुल भी परेशान नहीं हूँ, तुम मुझे लेकर परेशान मत हो। और थोड़ी ही देर में वहाँ पर लान मास्टर लैन चिरेन और उनके साथ उनके भतीजे लैन सिचैन आ चुके थे। वांजी जो उन्हें देखकर बहुत हैप्पी हो चुका था। लैन चिरेन और लैन सिचैन जो वांजी की तरफ़ देख रहे थे। विंग ने लान मास्टर का स्वागत किया और उन्हें बैठने के लिए कहा। लैन चिरेन जो अपनी जगह पर जाकर बैठ गए। विंग ने जिन क्लान लीडर जिन गुआंसा से वह दस्तावेज़ लेकर उन्हें पढ़ने के लिए कहा। लैन चिरेन जिनके हाथ में दो दस्तावेज़ थे, लैन चिरेन ने उनमें से एक दस्तावेज़ जिन क्लान लीडर के हाथ में देते हुए कहा, आप पहले इसे पढ़िए। जिन क्लान लीडर जिन गुआंसा ने वह दस्तावेज़ लिया और एम्परर के सामने सर झुकाते हुए कहा, ठीक है, अब मैं इसे पढ़ता हूँ, आप मुझे इसे पढ़ने की अनुमति दीजिए। विंग ने ने अपना सर हिलाया, लेकिन विंग ने कहा, रुको, इससे पहले कि तुम इन्हें पढ़ो, मैं आप सबको कुछ बात बताना चाहता हूँ। वह सभी जो एम्परर की बात पूरे ध्यान से सुनने लगे थे। विंग ने कहा, मैंने आपसे पहले भी कहा है और मैं एक बार फिर से आपसे कहना चाहता हूँ, मैं जो आज फैसला लेने जा रहा हूँ, मैं चाहूँगा कि आप पूरे दिल से उस फैसले का सम्मान करें और इतनी तो मैं आपसे उम्मीद करूँगा कि आप लोग मुझ पर इतना भरोसा करते होंगे कि मैं आपको लेकर कोई भी गलत फैसला नहीं करूँगा। वह सभी जो एम्परर बीबूशान पर पूरा भरोसा करते हैं और उन्होंने कहा, हाँ, हम आप पर पूरा भरोसा करते हैं और हम जानते हैं कि आप कभी भी हम सबको लेकर कोई भी गलत फैसला नहीं करेंगे। विंग ने अपना हाथ उठाया और जिन गुआंसा से वह दस्तावेज पढ़ने के लिए कहा। जिन गुआंसा जो वह दस्तावेज पढ़ने लगा था जिसमें लिखा था, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि वेंचिंग वैन क्लान की राजकुमारी है, लेकिन अब वह जियान क्लान की रानी बन चुकी है। यांग चैंग, वेंचिंग और काफ़ी लोग जो एक दूसरे की तरफ देखने लगे थे, क्योंकि यहाँ पर तो ईलिंग के क्लान लीडर का चयन होने वाला था, तो फिर इस सब में रानी वेंचिंग का परिचय क्यों आ रहा है। विंग जो यह सब देख रहा था कि सब जिन गुआंसा की पहले शब्द से ही बहुत ज़्यादा हैरान है। विंग ने कहा, मैंने आपसे कहा ना कि आप सबको मुझ पर भरोसा करना होगा और इन दस्तावेज में जो लिखा हुआ है उसे आराम से सुनना होगा। सबने इजाज़त में अपना सर हिलाया और जिन गुआंसा एक बार फिर से वह दस्तावेज पढ़ने लगे जिसमें लिखा था, वेंचिंग जो अब इस राज्य की एक रानी बन चुकी है और आने वाले समय में कोई ये ना कहे कि इस राज्य की रानी इस राज्य में कभी सर्वेंट हुआ करती थी, इसीलिए मैंने आज एक फैसला लिया है और जिस फैसले के अनुसार मैं आज उन्हें एक किलान की राजकुमारी बनाने जा रहा हूँ। वह सभी जो अभी भी हैरान होकर एम्परर की तरफ देख रहे थे, आखिर एम्परर ने ऐसा क्या फैसला लिया है। जैसा कि हर कोई जानता है कि हर एक राज्य की हर एक कहानी इतिहास में जमा हो जाती है और लोग उसे बरसों तक याद करते हैं, और मैं नहीं चाहता कि जब भी जियांग राज्य का नाम आए तो वेंचिंग को किसी भी क्लान की राजकुमारी नहीं, उसे केवल राज्य की एक सर्वेंट कहा जाए, और इसीलिए मैंने आज एक बहुत बड़ा फैसला लिया है। आज से मैं वेनिंग को ईलिंग का क्लान लीडर बनाता हूँ। जियांग चैंग जो बहुत ही हैरानी से विंग की तरफ देख रहा था, क्योंकि उसने तो ईलिंग का क्लान लीडर उसे बनाने के लिए कहा था, मगर ईलिंग का क्लान लीडर उसने वेनिंग को बना दिया है। लेकिन जियांग चैंग ने कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं उठाया और जिन गुआंसा जो आगे बढ़ने लगे थे, रानी वेंचिंग जो आज से ईलिंग की राजकुमारी बन चुकी हैं, क्योंकि ईलिंग का क्लान लीडर अब वेनिंग बन चुका है और वह वेनिंग की बहन है और इसी नाते अब वह ईलिंग की राजकुमारी बन चुकी हैं। सभी जो इस फैसले से काफ़ी हैरान थे, वेनिंग जिसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर एम्परर उसके लिए इतना बड़ा फैसला कैसे ले सकते हैं, वह उसे ईलिंग का क्लान लीडर कैसे बना सकते हैं और अगर वह ईलिंग का क्लान लीडर बन जाएगा तो क्या राजकुमार जियांग को बुरा नहीं लगेगा। लेकिन जियांग चेंग को देखकर लग रहा था जैसे उसे एम्परर के फैसले से कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा है। और उधर विंग जिसे देखकर लग रहा था कि वह जो कर रहा है उसे वह सब सुनाई नहीं दे रहा है। उसे देखकर लग रहा था जैसे वह किसी तरह के पेन में है, क्योंकि विंग का एक हाथ जो उसकी चेस्ट पर कस चुका था और धीरे-धीरे विंग की आंखें बंद होने लगी थी। सभी जो विंग की तरफ देख रहे थे जैसे कि वह उसके बोलने का वेट करने लगे हों, मगर विंग जिसकी हालत अब किसी से भी छिपाई नहीं छिप रही थी। जियांग चेंग जो तेजी से विंग की तरफ दौड़ा, क्योंकि विंग की आंखें जो पूरी तरह से बंद हो चुकी थी और वह लगभग चेयर से गिरने ही वाला था। तभी तेजी से वांजी और जियांग चेंग ने विंग को संभाल लिया। जियांग चेंग ने विंग को संभालते हुए कहा, एम्परर विभूषण तुम्हें क्या हुआ है? वांजी जो विंग की यह हालत देखकर डर चुका था। विंग जिसे वहीं के रूम में ले जाया गया और वहां पर फिजिशियन को बुलाया गया। वांजी जो विंग के पास बैठा था और अपने अंकल से कह रहा था, अंकल एम्परर को क्या हुआ है? वह अपनी आंखें क्यों नहीं खोल रहे हैं? वह बातें करते हुए अचानक क्यों बेहोश हो गए? लैन चिरेन जो सोच रहे थे कि वह वांजी से क्या कहें, क्योंकि वह अभी खुद भी नहीं समझ पा रहे हैं कि अचानक एम्परर को क्या हो गया है। थोड़ी देर पहले तो वह बिल्कुल सही थे। थोड़ी देर में ही फिजिशियन वहां पर आ चुके थे और फिजिशियन विंग को चेक करने लगे थे। विंग का फेस जो पूरी तरह से डल हो चुका था और विंग के लिप्स पर एक येलो कलर की परत जम चुकी थी। फिजिशियन ने विंग को चेक किया और फिजिशियन ने सबको बताया कि एम्परर को पॉइजन दिया गया है, उनकी बॉडी में पॉइजन है। सभी जो यह सुनकर बहुत ही ज़्यादा हैरान थे कि एम्परर की बॉडी में पॉइजन है, यह कैसे हो सकता है। चिरेन ने कहा, आप ठीक से चेक कीजिए, ऐसा कैसे हो सकता है? थोड़ी देर पहले तो वह बिल्कुल ठीक थे, फिर अचानक उनकी बॉडी में पॉइजन कैसे आ सकता है? जियांग चेंग ने कहा, हमने यूनमक से ईलिंग तक का बहुत लंबा सफ़र तय किया है और हमने रास्ते में उसके अंदर कोई भी ऐसा बदलाव नहीं देखा, तो फिर उसकी बॉडी में पॉइजन कैसे आया? फिजिशियन ने कहा, एम्परर की बॉडी में यह पॉइजन यूनमैक से नहीं है, उनकी बॉडी में यह पॉइजन लगभग आधे घंटे पहले से है और उन्हें यह पॉइजन खाने द्वारा नहीं दिया गया है। लैन चिरेन ने कहा, आप कहना क्या चाहती हैं फिजिशियन? फिजिशियन ने कहा, उनकी बॉडी में यह पॉइजन किसी निडल द्वारा भेजा गया है। जियांग चेंग ने कहा, आप केवल यह बताइए कि आप उन्हें ठीक कर पाओगे या फिर नहीं। फिजिशियन ने कहा, मैं एम्परर को इस तरह ठीक नहीं कर सकता। जियांग चेंग ने कहा, आप यह क्या कह रहे हो कि आप उसे इस तरह ठीक नहीं कर सकते?
उस फिजिशियन ने कहा, क्योंकि यह पॉइजन कोई आम पॉइजन नहीं है, क्योंकि यह पॉइजन वैन क्लान के लीडर वैन रोहान के एंसेस्टर्स का बनाया हुआ है, जो इतनी आसानी से तो वैन क्लान में भी नहीं मिलता। ना जाने यह एम्परर की बॉडी में कैसे आया होगा। हो ना हो, यह बात तो सच है कि जिसने भी यह पॉइजन एम्परर की बॉडी में भेजा है, वह वैन रोहान से मिला हुआ है। जियांग चैंग जो सोचने लगा था, माँ, क्या यह सब आपने किया है? क्या आप वैन रोहान से मिली हुई हैं? किरण ने कहा, डॉक्टर, आपके पास कोई तो इसका इलाज होगा ना? इस पॉइजन का कोई तो इलाज बना ही होगा। फिजिशियन ने कहा हाँ बना है, मगर वह वैन किलान में है और वह भी केवल वैन रोहान के पास। इस पॉइजन का इलाज एक फ्लावर है और वह फ्लावर जो वैन रोहान के रूम के पास वाले गार्डन में ही रहता है और जिसने भी यह पॉइजन एम्परर पर यूज़ किया है, वह वैन रोहान के पास ज़रूर गया होगा, क्योंकि यह पॉइजन भी केवल वैन रोहान की इजाज़त के बिना कोई भी अपने पास नहीं रख सकता। उसकी इजाज़त के बिना कोई भी इस पॉइजन को यूज़ नहीं कर सकता। चैंग चैंग ने कहा, अब हमें क्या करना होगा? आप केवल हमें बताइए कि हमें ऐसा क्या करना होगा। हम इस तरह एम्परर को नहीं खो सकते। फिजिशियन ने कहा, आपको वैन रोहान के पास जाकर वह फ्लावर लाना होगा, वरना उसके बिना मैं एम्परर का इलाज नहीं कर सकता। सभी जो केवल एम्परर की जान बचाना चाहते थे और एम्परर की जान केवल वह फ्लावर बचा सकता था जो इस समय वैन रोहान के पास है। जियांग चैंग ने कहा, ठीक है, हम वह फ्लावर लेकर आएँगे, आप केवल उसकी जान बचा लेना। फिजिशियन ने कहा, मैं बचा सकता हूँ, मैं एम्परर की जान बचा सकता हूँ, मगर आपको जल्दी करना होगा। अगर आपने देरी करी तो मैं उनकी जान नहीं बचा पाऊँगा। जियांग चैंग ने कहा, नहीं, हम ज़्यादा देर नहीं करेंगे, बस आप उनकी जान बचा लेना। और कहते हुए जियांग चैंग वहाँ से जाने लगा। तभी वैनिंग ने कहा, रुकिए राजकुमार, मैं भी आपके साथ जाऊँगा। जियांग चैंग ने मैं अपना सर हिलाया। तभी निमिंजे ने कहा, राजकुमार, मुझे भी आपके साथ चलना है। अगर वह बातों से नहीं माना तो हम तलवार से बात करेंगे। जिन गुआंसा ने भी कहा हाँ मैं भी आपके साथ चलूँगा। हम आराम से उसे समझाने की कोशिश करेंगे। वह हो सकता है हमारी बातों से मान जाए। लैन चिरेन और लैन सिचैन ने भी उनके साथ जाने का फैसला किया, क्योंकि वह काफ़ी देर से को वह अपनी स्पिरिचुअल पावर देकर ठीक करने की कोशिश कर रहे थे, मगर उनकी स्पिरिचुअल पावर विंग पर कोई भी काम नहीं कर रही थी और अब उनके पास भी केवल वही रास्ता था जो फिजिशियन ने बताया था। वैन रोहान के पास का वह फ्लावर जो विंग की बॉडी का पॉइजन निकाल सकता है और लैन चिरेन और लैन सिचैन भी उन सबके साथ जाने लगे। वेंचिंग और वांजी जो विंग के पास थे, वांजी जो बहुत देर से खामोश बैठा सबकी बातें सुन रहा था। वांजी ने वेंचिंग से कहा, अगर वैन रोहान ने वह फ्लावर नहीं दिया तो क्या एम्परर गॉड के पास चले जाएँगे?
और वहाँ से तो कोई भी वापस नहीं आता, तो क्या फिर एम्परर भी वापस नहीं आएँगे? वेनचिंग ने कहा, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, तुम परेशान मत हो गुसु प्रिंस। वानजी ने कहा, नहीं, वहाँ से अभी तक मेरे पेरेंट्स भी वापस नहीं आए हैं। गॉड जिसे भी अपने पास बुला लेते हैं उसे वापस नहीं आने देते, तो फिर वह एम्परर को भी वापस नहीं आने देंगे। और मैं उनके बिना यहाँ पर बिल्कुल अकेला रह जाऊँगा और मुझे उनके बिना यहाँ पर अकेला नहीं रहना है। वेनचिंग जो समझ नहीं पा रही थी कि वह उसके मासूम सवालों का क्या जवाब दे। वेनचिंग ने कहा, नहीं गुसु प्रिंस, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। सब गए हैं ना वैन रोहान के पास और वह सब वैन रोहान से फ्लावर लेकर ही लौटेंगे। तुम चिंता मत करो। वानजी जो विंग की चेस्ट पर अपना सर रखकर लेट चुका था और कहने लगा था, आप मुझे छोड़कर गोड के पास मत जाना, गोड किसी को भी वापस नहीं भेजते और मैं आपके बिना यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं रह सकता। और उधर सभी जो वैन किलान वैन रोहान के पास पहुँच चुके थे। वैन रोहान जो सबकी बातें सुन रहा था, जो कह रहे थे, हमें एम्परर की जान बचानी है और हमें वह फ्लावर चाहिए, आप हमें वह फ्लावर दे दीजिए। वैन रूहान जो सबकी बातें सुन चुका था, वैन रूहान ने सबकी बातें सुनी और जियांग चैंग की तरफ देखा और कहा, राजकुमार जियांग, मेरी एम्परर के साथ कोई पर्सनल दुश्मनी नहीं है। इनफैक्ट एम्परर विभूषण के कारण हमारे किलान में बहुत ही खुशहाली बनी रहती है, क्योंकि उनकी बनाई हुई योजना का हमें भी फ़ायदा मिलता है। उनकी दी हुई सुविधाएँ हमारे किलान तक भी पहुँचती हैं और इसलिए मुझे तुम्हें फ्लावर देने में कोई भी आपत्ति नहीं है। मगर क्या एम्परर की जान बचाने से पहले तुमने अपनी माँ से पूछा था? सभी जो बहुत ही कंफ्यूज नज़रों से वैन रूहान की तरफ देखने लगे थे। जियांग चैंग जो वैन रूहान की बातों का मतलब समझ पा रहा था और उधर लैन चिरेन और लैन सिचैन भी वैन रूहान की बातों का मतलब कुछ कुछ समझ पा रहे थे, मगर उन्होंने यह नहीं सोचा था कि रानी यू एम्परर विभूषण की जान लेने की कोशिश करेंगी, क्योंकि उन्हें तो लगा था कि वह केवल एम्परर के बेबी की जान लेना चाहती है। जियांग चैंग ने कहा, तुम क्या कहना चाहते हो? वैन रूहान ने कहा, हाँ, मैं कहना चाहता हूँ कि एम्परर की जान बचाने से पहले क्या तुमने एक बार अपनी माँ से पूछा है? क्योंकि तुम्हारी माँ पूरे भरोसे के साथ मेरे पास आई थी उस पॉइजन को लेने, और मैंने उन्हें भरोसा दिलाया था कि यह पॉइजन एम्परर की जान लेकर रहेगा, और अगर तुमने एम्परर की जान बचा ली, रानी यू के साथ उन लोगों का भी भरोसा हमारे एंसेस्टर के बनाए हुए पॉइजन से उठ जाएगा, जो लोग इस पर पूरी तरह से भरोसा करते हैं। हमने सदियों से अपने एंसेस्टर्स की बनाई हुई इस नायाब चीज़ को संभाल कर रखा है। जियांग चैंग ने कहा, बैन रूहान, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, किसी का भी भरोसा आपके एंसेस्टर की बनाई हुई चीज़ से नहीं हटेगा। बस आप हमें वह फ्लावर दे दीजिए, हमें एम्परर विभूषण की जान बचानी है। बैन रूहान ने कहा, राजकुमार जियांग, मैंने आपसे पहले ही कहा है, एम्परर से मेरी कोई पर्सनल दुश्मनी नहीं है और इसीलिए मैं तुम्हें वह फ्लावर देने के लिए तैयार हूँ। बस आपको यह याद रखना है कि रानी यू मुझे एम्परर की जान बच जाने के बाद कोई दोष ना दे। और वैन रोहान उठा और वैन रोहान वह फ्लावर लेने के लिए जा चुका था। सभी जो यह जान चुके थे कि रानी यू ने ही एम्परर विभूषण की जान लेने की कोशिश की है। आखिर क्यों रानी यू ऐसा क्यों करना चाहती हैं? वह एम्परर की जान क्यों लेना चाहती हैं? वह तो इस राज्य की रानी है और एक एम्परर की एम्प्रेस भी हैं, फिर वह क्यों एम्परर की जान लेना चाहेंगी? वैन रोहान जो उन्हें वह फ्लावर सौंप चुका था जो एम्परर की जान बचाने वाला था और उधर एम्परर विभूषण जिसकी हालत बहुत ज़्यादा बिगड़ चुकी थी, फिजिशियन जो बार बार कह रहा था कि अब मुझे लग रहा है कि मैं उनकी जान नहीं बचा पाऊँगा क्योंकि बहुत देर हो चुकी है और वह फ्लावर अभी तक यहाँ पर नहीं पहुँचा है। एम्परर की पल्स जो बहुत ही धीमी हो चुकी थी, विंग जो एक गहरी नींद की तरफ़ जाने लगा था। पेंचिंग ने फिजिशियन से कहा, आप कुछ तो उन्हें ऐसा दीजिए जो उनकी साँसें ठहर जाएँ। बस थोड़ी देर में वह लोग वह फ्लावर लेकर आने वाले होंगे। मुझे पूरा भरोसा है कि वह उस फ्लावर के बिना नहीं लौटेंगे। फिजिशियन ने कहा, लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि मैं अब उनकी जान बचा पाऊँगा। वह एक गहरी नींद की तरफ़ जा चुके हैं। वांजी जो समझ नहीं पा रहा था कि वह ऐसा क्या करे जो एम्परर उसे छोड़कर ना जाए, क्योंकि कोई भी स्पिरिचुअल पावर एम्परर पर काम नहीं कर रही थी। तभी वांजी को कुछ याद आया। फिजिशियन ने उसके अंकल से कहा था, उसके अंकल जब विंग को स्पिरिचुअल पावर दे रहे थे तो फिजिशियन ने उनसे कहा था कि उस पर कोई भी स्पिरिचुअल पावर काम नहीं करेगी। यह पॉइजन केवल एक बॉडी से दूसरी बॉडी पर ट्रांसफ़र किया जा सकता है, लेकिन स्पिरिचुअल पावर से वह ठीक नहीं किया जा सकता। वांजी जो विंग की तरफ़ देख रहा था और सोच रहा था, नहीं, मैं आपको इस तरह अकेले गोड के पास नहीं जाने दूँगा। अगर आप गोड के पास जा रहे हो तो मुझे भी आपके साथ गोड के पास चलना है। आपके पेरेंट्स भी वहीं पर हैं और मेरे पेरेंट्स भी वहीं पर हैं। अब हम दोनों मिलकर अपने पेरेंट्स के साथ रहेंगे। और वांजी ने विंग की आर्म्स पर अपना हाथ टच किया और धीरे धीरे उसकी बॉडी का पॉइजन अपनी बॉडी में ट्रांसफ़र करने लगा। वेंचिंग जो फिजिशियन से बातें करने में व्यस्त थी, वह नहीं देख पा रही थी कि वांजी क्या कर रहा है। वांजी जो विंग की बॉडी का पॉइजन अपनी बॉडी में ट्रांसफ़र कर रहा था और इसीलिए वह पॉइजन विंग से ज़्यादा वांजी की बॉडी में असर करने लगा था और वांजी की आँखें उस पॉइजन को ट्रांसफ़र करते करते ही बंद होने लगी थी। वांजी जो एक बार फिर से विंग की चेस्ट पर बेहोश होकर गिर चुका था। वेंचिंग जो यह देख पा रही थी, लेकिन वेंचिंग को नहीं पता था कि वांजी इस समय बेहोश है। उसे लग रहा था कि वह पहले की तरह एम्परर की चेस्ट पर सर रखकर लेटा हुआ है और वेंचिंग ने उसे जगाने की कोशिश नहीं की। थोड़ी देर बाद बाहर एक शोर सुनाई देने लगा और उन्हें पता चल गया कि वह सब लौट आए हैं और वह भी पूरी कामयाबी के साथ वह वेंडोहान से वह फ्लावर लेकर आए हैं जो एम्परर की जान बचाएगा। पेंचिंग और वह फिजिशियन जो इस समय रूम से बाहर आ चुके थे, क्योंकि वह उन सबके फेस की वह खुशी देखना चाहते थे जो एम्परर की जान बचाने के लिए थी। फिजिशियन ने कहा, जल्दी से मुझे वह फ्लावर दो, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि अब यह फ्लावर भी एम्परर की जान बचाने में कामयाब हो पाएगा। जियांग चैंग ने कहा, आप ऐसा मत कहिए, जाइए और इस फ्लावर की मेडिसिन बनाकर उसे दीजिए, मुझे पूरा भरोसा है कि वह बिल्कुल ठीक हो जाएगा। फिजिशियन जिसका फेस कुछ और ही कह रहा था, लेकिन वह अभी उन सब की उम्मीद भी पूरी तरह से नहीं तोड़ना चाहता था और वह उस रूम की तरफ जाने लगा। लेकिन रूम के अंदर का नज़ारा देखकर वह सभी बहुत ज़्यादा हैरान थे, क्योंकि विंग धीरे धीरे अपनी आंखें खोल रहा था। आखिर ऐसा कैसे हो सकता है? यह पॉइजन अपने आप एम्परर की बॉडी से रिमूव कैसे हो सकता है? विंग जिसने धीरे धीरे अपनी आंखें खोली और अपनी चेस्ट पर लेटे हुए वांजी की तरफ देखा और विंग याद करने लगा, जब वह मीटिंग हॉल में बैठा था तो उसे कुछ अजीब सा फील होने लगा था और उसकी चेस्ट में बहुत ही साफ पेन फील होने लगा था और जिसके कारण वह धीरे धीरे बेहोश हो गया था। तभी विंग ने अपनी आंखें पूरी तरह से खोलकर सामने की तरफ देखा तो वहां पर सभी बहुत ही हैरानी से विंग की तरफ देख रहे थे। विंग ने कहा, मुझे क्या हुआ था? जियांग चैंग तेजी से आगे बढ़ा और जियांग चैंग ने कहा, विभूषण तुम ठीक हो गए, लेकिन कैसे? ऐसे कैसे हो सकता है कि तुम बिना किसी मेडिसिन के ठीक हो गए? लेकिन विंग जिसे अब ज़्यादा सोचने में समय नहीं लगा कि वह बिना मेडिसिन के कैसे ठीक हो गया और उसकी नज़र सीधी वांजी पर जाकर ठहर चुकी थी, क्योंकि वांजी एक बार फिर से उसकी चेस्ट पर उसी तरह से लेटा हुआ था जैसे वह उस रोज़ उसकी चेस्ट पर लेटा हुआ था और विंग एक सांस में उठ चुका था और वह वांजी को बाहों में भरकर उसे देखने लगा था। विंग जिसकी आंखें पूरी तरह से भर आई थी, विंग ने कहा, नहीं मिनी लायन, तुम ऐसा नहीं कर सकते। मैंने तुमसे कहा था कि फिर कभी भी ऐसा मत करना जो मुझे चोट पहुंचाए। तुम बार बार ऐसा क्यों करते हो? आखिर तुम मुझसे इतना प्यार क्यों करते हो मिनी लायन? विंग जो वांजी को तेज तेज हिला रहा था, लेकिन वांजी इस समय इस तरह हिल रहा था मानो जैसे वह कोई बेजान गुड़िया हो, उसके अंदर कोई भी जान नाम की चीज़ नहीं हो। लैन चिरेन और लैन सिचैन जो वांजी को इस हाल में देखकर इस तरह डर चुके थे कि उनके कदम ना ही आगे की तरफ बढ़ रहे थे और ना ही वह पीछे की तरफ हट रहे थे, क्योंकि जो पॉइजन एम्परर की यह हालत कर सकता है तो वह उस मासूम के साथ क्या कर सकता है, और वह भी जब जब वह प्रेग्नेंट है। जियांग चैंग ने फिजिशियन की तरफ देखा और कहा, तुम यहाँ खड़े खड़े क्या कर रहे हो? आगे बढ़ो और इस फ्लावर की मेडिसिन बनाकर उसे दो। हो ना हो उसने एम्परर के पॉइजन को अपनी बॉडी में ट्रांसफ़र कर लिया है। फिजिशियन जो आगे बढ़कर वांजी को चेक करने लगा था। फिजिशियन जो वांजी को चेक करके बहुत ही ज़्यादा हैरान था। फिजिशियन ने कहा, यह पॉइजन पूरी तरह से गुसु प्रिंस की बॉडी में फैल चुका है, लेकिन यह पॉइजन अभी तक उनके बेबी तक नहीं पहुँचा है, क्योंकि उन्होंने अपने बेबी को पहले से ही सेव करके रखा है। उन्होंने स्पिरिचुअल पावर से अपने बेबी के ऊपर एक सुरक्षित घेरा बनाकर रखा है। विभूषण ने फिजिशियन से कहा, यह कोई नई बात नहीं है, वह हमेशा अपनी जान खतरे में डालता है, वह कभी भी किसी की जान खतरे में नहीं डालता, फिर चाहे वह सामने वाला व्यक्ति हो या फिर खुद उसके अंदर पल रही कोई नन्ही सी जान, वह किसी की जान भी खतरे में नहीं डालता। आप बस उसे ठीक कीजिए, मुझे इसके सिवा कुछ और नहीं चाहिए। विंग जिसकी आंखों से आंसू बह रहे थे और विंग एकटक वांजी के फेस की तरफ देख रहा था और खुद से कह रहा था, ना जाने मैंने ऐसा कौन सा अच्छा काम किया है जो तुम मुझे मिले हो, तुम मुझे इतना प्यार क्यों करते हो मिनी लायन। फिजिशियन जो उस फ्लावर की मेडिसिन बनाकर वांजी को दे चुका था और साथ ही उसने कुछ मेडिसिन एम्परर को भी दी थी ताकि अगर एम्परर की बॉडी में उस पॉइजन का छोटा सा भी अंश हो तो एम्परर को वह नुकसान ना पहुंचाए। काफ़ी समय लगा, लेकिन फिजिशियन ने वांजी को चेक करके कहा, अब वह पूरी तरह से खतरे से बाहर है, अब यह पॉइजन उसकी बॉडी में नहीं है, यह पॉइजन उसकी बॉडी से पूरी तरह से रिमूव हो चुका है। सभी जो एक राहत भरी सांस ले चुके थे, तभी चियांग चैंग ने कहा, विभूषण अब उसे उठाओ और यूनमेक लेकर चलो, उसे आराम की ज़रूरत है। तभी एम्परर विभूषण ने कहा, नहीं, अब वह कभी भी यूनमेक में नहीं जाएगा। लैन चिरेन और लैन सिचैन जो एम्परर की तरफ देख रहे थे, क्योंकि वह जानते थे कि एम्परर क्या कह रहे हैं। चियांग चैंग ने कहा, विभूषण तुम यह क्या कह रहे हो कि वह यूनमेक में नहीं जाएगा? अगर वह यूनमेक में नहीं जाएगा तो फिर वह कहाँ जाएगा? विंग ने वांजी की तरफ देखते हुए कहा, वह अपने घर जाएगा, वह अपने हस्बैंड के घर जाएगा, लेकिन वह यूनमेक में नहीं जाएगा। चियांग चैंग ने कहा, विभूषण तुम यह क्या कह रहे हो? क्या वह उसके हस्बैंड का घर नहीं है? क्या वह तुम्हारा घर नहीं है? विंग ने कहा, नहीं, अब वह मेरा घर नहीं है। चियांग चैंग ने कहा, तुम यह क्या कह रहे हो? और उधर वेंचिंग ने भी कहा, विभूषण तुम किस तरह की बातें कर रहे हो? विंग ने लैन चिरेन की तरफ देखा और कहा, लान मास्टर, क्या आपके पास वह दूसरा दस्तावेज है? लान मास्टर ने कहा, हाँ, मेरे पास वह दूसरा दस्तावेज है। विंग ने कहा, इस दस्तावेज को जिन क्लान लीडर जिन गुआंसा को दीजिए ताकि वह उसे पढ़कर सबको सुना सकें कि मेरा दूसरा क्या फैसला था। लैन चिरेन ने वह दस्तावेज जिन गुआंसा के हाथ में दे दिया। सभी जो बहुत ही हैरानी से जिन गुआंसा की तरफ देख रहे थे, आखिर जिन गुआंसा उसमें क्या पढ़ने वाले हैं। और जिन गुआंसा ने उस दस्तावेज को पढ़ना शुरू किया जिसमें लिखा हुआ था, मैं एम्परर विभूषण आज से पूरी तरह से यूनमैक और लोटस कोप और साथ ही यूनमैक राज्य के एम्परर विभूषण के पद से खुद को आज़ादी देता हूँ। मैं आज एम्परर विभूषण का पद छोड़ रहा हूँ और मैं आज से यह पद अपने बड़े भाई एम्परर जियांग चैंग को दे रहा हूँ। जियांग चैंग जो विंग की तरफ़ देखने लगा था, नहीं, तुम ऐसा नहीं कर सकते विभूषण। विंग ने कहा, नहीं, मैं ऐसा कर चुका हूँ जियांग चैंग। मैंने आज से यूनमैक राज्य से पूरी तरह से अपने रिश्ते ख़त्म कर दिए हैं। मैं कोई यूनमैक राज्य का एम्परर नहीं हूँ और ना ही मैं यूनमैक राज्य का राजकुमार बनना चाहता हूँ। मैं वहाँ पर रहना चाहता हूँ जहाँ पर मेरे पिता रहते थे, जहाँ पर मेरी माँ रहती थी, जहाँ पर मैंने जन्म लिया था। जियांग चैंग, आज से तुम यूनमैक राज्य के एम्परर हो और तुम्हें ही यूनमैक राज्य को संभालना होगा। जियांग चैंग ने कहा, नहीं विभूषण, मैं तुम्हारे बिना राज्य नहीं संभाल सकता। विंग ने कहा, जियांग चैंग, तुम यूनमैक राज्य संभाल सकते हो। मैंने हर एक दस्तावेज़ बिल्कुल सही करके वहाँ पर लिख कर रख दिए हैं। तुम बिल्कुल भी किसी काम में नहीं उलझोगे और अगर तुम किसी काम में उलझो तो मैं तुम्हारे साथ हूँ, लेकिन केवल यहाँ से मैं यूनमेक राज्य नहीं आऊँगा। फिर यह सब लोग भी तुम्हारे साथ हैं, यह भी पूरी तरह से तुम्हारा साथ देंगे, इसीलिए तुम परेशान मत हो और जाकर अपना राज्य संभालो। जियांग चैंग ने कहा, नहीं विभूषण, मैं तुम्हारे बिना यहाँ से नहीं जाऊँगा, मैं तुम्हें अपने साथ लेकर जाऊँगा। बिंग ने कहा, जानते हो जियांग चैंग, मैं जब भी राज्य के काम से अपने रूम में वापस लौटता हूँ और उसे सोते हुए देखता हूँ तो मेरी साँसें जैसी रुक सी जाती हैं। एक डर जैसे मेरे दिल में घर कर जाता है, क्या वह सच में सो रहा है? उसे कुछ भी नहीं हुआ है ना? जब तक मैं उसकी साँसें फील नहीं कर लेता हूँ, जब तक मुझे खुद सांस नहीं आती है। और जियांग चैंग, मैं हर एक पल उस डर के साथ नहीं जी सकता कि कोई गुसु प्रिंस को चोट ना पहुँचा दे, और वह भी केवल इसलिए क्योंकि मैं इस राज्य का एम्परर हूँ। जियांग चैंग ने कहा, लेकिन विभूषण तभी विंग ने जियांग चैंग को रोकते हुए कहा, जियांग चैंग, वापस लौटकर छोटी माँ से एक बात ज़रूर कहना कि उन्हें मेरे लिए खुद को इतना बुरा बनाने की ज़रूरत नहीं है कि वह किसी की जान लेने के बारे में सोचें। और कहते हुए विंग ने वांजी को अपनी गोद में उठाया और लैन चिरेन की तरफ़ देखते हुए कहा, लान मास्टर, मुझे लगता है अब हमें चलना चाहिए। चिरेन ने में अपना सर हिलाया और वह सभी जो ईलिंग किलान से बाहर की तरफ़ जाने लगे, सभी जो उन दोनों की तरफ़ देख रहे थे। आखिर आज वह हमेशा के लिए यूनमेक राज्य को अलविदा कहकर जा रहे थे। आज विभूषण ने एम्परर की पोजीशन को छोड़ दिया था, लेकिन उन सभी की आँखें अभी भी विंग की तरफ़ ऐसे देख रही थी जैसे वह अभी भी उनका एम्परर है। जियांग चैंग, जिसकी आँखें पूरी तरह से नम थी, वह विंग को नहीं रोक सकता था, क्योंकि विंग ने लिखकर अपने रिश्ते यूनमैक से ख़त्म कर दिए थे, लेकिन दिल से उसका रिश्ता कभी भी ख़त्म नहीं हो पाएगा। और अब जब वह पूरी तरह से उससे जोड़कर चला गया है, आज विभूषण ने उसके लिए केवल ना ही अपनी पोजीशन छोड़ी है, वह अपना घर भी उसके लिए छोड़कर चला गया है। तो चलिए फ्रेंड, आज का पार्ट मैं यहीं पर ख़त्म करती हूँ। फ्रेंड, अब शायद इसका एक पार्ट और बनेगा और यह एफ ख़त्म हो जाएगा। आज का पार्ट आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएं। तो मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए बाय।